Welcome to online free study, good morning to all of you. यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, INDIAN NAVY में वैकेंसी आई हुई है और जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको डिफेंस या फिर नेवी में जो है ज्वाइन होना है, तो फ्रेंड ये बहुत अच्छी वैकेंसी है। और ये वैकेंसी जो है आपको देखिए यहाँ पर मिल जाएगी। डेट ऑफ ओपनिंग जो है अठारह सितंबर से होगी इसकी। ओके, लास्ट डेट जो होगी एप्लीकेशन की वो होगी पाँच अक्टूबर, ठीक है। ओके, यहाँ पर कौन कौन सी वैकेंसी है उसके बारे में फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं। पहले देखिए यहाँ पर दिया हुआ है okay general service, okay general service executive की वैकेंसी है, ध्यान रखेंगे ये। यहाँ पर एक्सटर्नल नेवल और ओके उसके बाद ये naval orientation course N O C, okay इसके भी वैकेंसी है। इंजीनियर और इलेक्ट्रिकल नेवल, ओके इसकी सारी वैकेंसी है और TECHNICAL की वैकेंसी है, प्लस लॉजिस्टिक की वैकेंसी है, ओके कंट्रोलर की वैकेंसी है, ये सारी वैकेंसी यहाँ पर दी गई हैं। ओके, इसके बाद बात करते हैं हम इस चीज़ के लिए कि जनरल सर्विस ओके की वैकेंसी कितनी हाइड्रो कार्ड की, तो ये वैकेंसी यहाँ पर देखिए 45 वैकेंसी है, ध्यान रखेंगे। दो हाइड्रो की वैकेंसी है, ओके मैन की वैकेंसी यहाँ पर देखिए आपकी जो डेट ऑफ बर्थ रहेगी वो 97 से लेकर 2003 तक होना चाहिए, प्लस भी चलेगा 2003। ओके, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की वैकेंसी है चार, यहाँ पर मेन वुमेन दोनों हैं, 1997 से 2001 तक चलेगी। ऑब्जर्वर की वैकेंसी यहाँ पर आठ है, मैन वुमेन दोनों चलेंगे। पायलट की वैकेंसी है यहाँ पर देखिए 1998 से जन्म होना चाहिए, ओके <coughs> उसके बाद 2003 तक जन्म आपका चलेगा। मैन वुमेन तीन वैकेंसी यहाँ पर। लॉजिस्टिक की वैकेंसी है, देखिए लॉजिस्टिक में देखिए बी बी टेक होना चाहिए आपको फर्स्ट क्लास यानी कि sixty percent, okay M B A first class, B C A, B com, B S C, okay with first class, okay along with PG diploma in finance, logistics, supply chain management, material management, MCA, M okay MCA, MSc या विथ फर्स्ट क्लास, ये सारे जो कोर्स मैंने बताया इनमें से कोई भी एक होगा तो चलेगा। अठारह वैकेंसी है मैन वुमेन के लिए, ओके और छः वैकेंसी हैं वुमेन के लिए। ओके, 1997 से लेकर 2003 तक की यहाँ पर जो है वैकेंसीज चलेंगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें आप अगर आप तो first okay okay education branch की हम बात कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सी ब्रांच के लिए कितनी कितनी दी है वैकेंसी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, इसका नीचे आते हैं तो engineer, okay engineer branch service यानी कि जनरल सर्विस यानी जीएस की वैकेंसी है, बी बी टेक सिक्सटी परसेंट आपके पास होने चाहिए। एरोनॉटिक अगर आपके पास सब्जेक्ट था या एरोस्पेस सब्जेक्ट था, ऑटोमोबाइल सब्जेक्ट था, कंट्रोल इंजीनियर सब्जेक्ट था, इंडस्ट्रियल इंजीनियर एंड मैनेजमेंट था, ओके इंस्ट्रूमेंट या इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल, मैकेनिकल या फिर हम बात करें ऑटो, ओके मैकेनिकल में ऑटोमेशन वाला जो आता है, ओके जो आती है, ओके ब्रांच आती है, ओके मेटाट्रॉनिक्स जो आपका इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल का जो वो होता है, ओके और मेट्रोलॉजी या फिर प्रोडक्शन, इनसे किसी भी आप जो है आपने इंजीनियरिंग करी है या फिर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी है बी बी टेक, तो ट्वेंटी सेवन वैकेंसीज है मैन के लिए मात्र है। नाइनटीन नाइन्टी सेवन से लेकर दो हज़ार तीन तक अगर आपने डिग्री की है तो बिल्कुल आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ओके, इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए अगर बात करें वही बी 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 टेक होगा, electrical electronics electronics okay communication होगा, ओके अप्लाइंसेस या कम्युनिकेशन होगा, ए सी ए ई सी करी है आपने। ओके, तो ये सारे कोर्स जो कर रहे हैं इसमें थर्टी फोर वैकेंसी मैन के लिए है, नाइनटीन एटी सेवन से लेकर दो हज़ार तीन तक जो है आपकी अगर डेट ऑफ बर्थ है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। नेवल, ओके नेवल के लिए आप देखें बी बी टेक होना चाहिए सिक्सटी परसेंट, एरोनॉटिक्स या aerospace, civil, mechanical, mechanical with automation या फिर मरीन इंजीनियरिंग या मेटलॉजी या नेवल ओके आर्चरी या फिर यहाँ पर ओशन इंजीनियरिंग या ship technology, ship okay building, ship design, ये सारा करा है इनमें से कुछ भी। तो आप देखिए बारह वैकेंसी मैन वुमेन दोनों के लिए हैं। नाइनटीन नाइन्टी सेवन से लेकर दो हज़ार तीन तक जो है आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, वहाँ पर आपको जो है अप्लाई कर सकते हैं। Okay, vacancy mention, okay para two, चलिए बिल्कुल यहाँ पर नीचे देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। ओके, चेक करते हैं यहाँ पर। ओके, एनसीसी कैंडिडेट की अगर बात करें, एनसीसी कैंडिडेट पर अगर सी सर्टिफिकेट है पाँच परसेंट का कट ऑफ जो होगा toward the short listed SSB subject to meeting following criteria. अच्छा, अगर आपके पास अगर पाँच ओके सी जो सर्टिफिकेट है तो पाँच नंबर का आपको फ़ायदा ही मिलेगा। अगर आपके पास ओके एनसीसी सर्टिफिकेट है यानी कि ने, naval army air wing with minimum B grade आपके पास होना चाहिए। ओके, ये सारी जो है आपको बेनिफिट मिल जाते हैं। नीचे आते तो यहाँ पर चेक करते हैं क्या इंपॉर्टेंट चाहिए, जो भी इंपॉर्टेंट होगा वो बिल्कुल बताऊंगा मैं आप लोगों के लिए। लेकिन फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट रहती है कि जितनी भी वीडियोस मैं लेके आता हूँ, ऑफिशियल नोटिफिकेशन लेके आता हूँ, तो उसको ज़रूर देखें और आपको अगर लगता है बिल्कुल वीडियो शेयर करनी चाहिए तो वीडियो भी शेयर करिएगा। ओके, सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर लिखिए, selection process of follows okay short listed application based on preference enter and the normalization marks okay obtain the candidate in the qualification degree okay marks obtain by the candidate in qualification degree. Okay, अच्छा ये जो है एग्ज़ाम की बात हो रही है। अच्छा बी बी टेक की बात हो रही है for candidate who have complete the final year B B tech mark obtain. अच्छा कितने सही जितने आपने जो है फाइनल ईयर में कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। नॉन टेक्निकल डिग्रीज के लिए for candidate who have complete M C A B okay M B A M A M S C B S C B com marks जो है उतनी है उसकी okay semester will be consider for candidate. अच्छा अगर आपने जो है जैसे मान लीजिए इंजीनियरिंग में आठ सेमेस्टर होते हैं तो आठों में अगर आठ बार एक क्वालिफाई किया तो ठीक, नहीं किया है अगर आपसे तो आपको वैसे ही हटा देंगे। वही बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं पहली बार में ही क्वालिफाई कर लेते हैं, ठीक है। Candidate who select the final list will be required to submit the proof of complete okay completing the qualifying degree with the sixty percent marks. आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए अगर आपका कोई भी डिग्री है उसका। ओके, यहाँ पर ध्यान रखें, no communication will be enter okay entertain in this regard. अच्छा आपको कोई भी ऐसा कुछ मतलब करा नहीं जाएगा, ध्यान रखेंगे, वार्निंग दे रहे हैं। Short listed for candidate will be inform that okay S S B interview through the mail and okay. अच्छा आपको एस एस बी के इंटरव्यू के द्वारा या फिर आपको जो है मेल के द्वारा बता दिया जाएगा कि आप सिलेक्टेड हो चुके हैं, सिलेक्टेड मेरिट लिस्ट पे आए थे होंगे यहाँ पर। ओके, Okay change of SSB centre of examination interview in the okay is not permissible under any circumstance okay ठीक है any corresponding regarding change okay change of SSB अच्छा आप जो है अपना जो है uh, मतलब uh, जो एग्ज़ाम का सेंटर है वो चेंज नहीं कर पाओगे ऐसा बोल रहे हैं यहाँ पर। नीचे आते हैं भैया कोई मेडिकल की बात तो आपको पता होगा मेडिकल का देख कर जाना भाई इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा अप्लाई करने के लिए आपको कुछ नहीं करना कैंडिडेट आर रजिस्टर्ड आपको इंडियन आर्मी की जो वेबसाइट है ज्वाइन INDIAN NAVY ओके करके यहाँ पर करना होगा। ओके यहाँ पर ध्यान रखेंगे इक्कीस सितंबर से पहले पहले करना होगा ध्यान रखेंगे बिफोर ओके। आपको अगर यहाँ पर एक चीज़ देखना है क्या क्या लगाना है यहाँ पर देख लीजिएगा। ओके, ये जो है ये ऑप्शन बी दिया है, आपको क्या क्या यहाँ पर लगा सकते हैं वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। नीचे आते हैं, ओके, और भी कुछ चीज़ हो तो वो देखते हैं, लेकिन नहीं बिल्कुल कुछ भी नहीं है यहाँ पर, ध्यान रखेंगे। ओके, तो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं, ये यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर जो है आई थिंक आई थिंक पैसा यहाँ पर नहीं लग रहा है इस फॉर्म में भरने के लिए। ओके, कोई पैसा नहीं है। बाकी यहाँ पर आपको ये चीज़ दिख जाएगी देखने के लिए, ट्रेनिंग आप देख ही लीजिएगा ट्रेनिंग का। ओके ओके प्रोबेशनल पीरियड, अच्छा प्रोबेशनल पीरियड भी होता है इसमें ध्यान रखेंगे। तो प्रोबेशनल पीरियड में जब तक अगर ख़त्म नहीं होता तब तक आपको कोई चीज़ ऐसी नहीं करनी है जिससे क्या है कोई दिक्कत हो, बाकी आपको जो है बैन कर दिया जाता है कि आपको हटा दिया जाता है अगर आपने कोई दिक्कत करी तो, ठीक है। ओके, तो आई थिंक ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी, अगर हेल्पफुल लगी तो बिल्कुल वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए। अगर आपको लगता है कि बिल्कुल आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो चैनल और Online free Study सब्सक्राइब कर दीजिए, इसके और जितनी वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए, उन वीडियोज़ को आप देख पाएँ। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर दीजिए। Thank you friend watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।